Hello friends, welcome to smart Naukri channel. दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं DRDO CEPTAM exam 2019 यानी कि आज जो पेपर हुआ 28/9/2019 को, इसमें कौन से सवाल पूछे गए थे और आपके द्वारा दिए गए सभी प्रश्न। जी हाँ दोस्तों, आपके दिए गए सभी प्रश्न यानी कि जो जो कमेंट किए गए स्टूडेंट्स ने, क्योंकि सभी लोग के पास जो है वो कमेंट सभी लोग रीड नहीं करते, इसलिए मैंने स्पेशली वीडियो बना दिया ताकि आप सभी व्यूवर्स को ये पता चल सके कि कितना क्वेश्चन जो है आया था। आप सभी को पता है कि आप जैसे स्टूडेंट्स ही हमें मैसेज करते हैं, मेल करते हैं, तभी हमें पता चलता है कि कौन सा क्वेश्चन जो है आज के पेपर में पूछा गया था। तो ये जानकारी सभी के पास पहुंचे, इसीलिए हमने इस वीडियो को बनाया है ताकि आप सबको पता चल सके कि आज जो है बेसिकली जो कौन कौन से क्वेश्चन जो है पूछे गए थे। साथ ही हम इस वीडियो में आपको ये भी बताएंगे कि, कि एनालिसिस जो हमने स्टूडेंट से बात की, जो एग्जाम सेंटर से बाहर आए उनसे क्या पता चला, कैसे पेपर सॉल्व करना है, क्या स्ट्रेटेजी है, सब कुछ बताएंगे इस वीडियो के अंदर। तो इस वीडियो का अंत तक जरूर देखिएगा दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। उससे पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने स्मार्ट नौकरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि स्मार्ट नौकरी चैनल पे आपको लेटेस्ट अपडेट हमेशा सबसे आगे मिलती है। साथ ही दोस्तों, जब भी कोई नया सरकारी नौकरी का फॉर्म आता है तो उस फॉर्म के नोटिफिकेशन से लेके उस फॉर्म के फाइनल रिजल्ट तक, जी हाँ दोस्तों, जब तक उसकी ज्वाइनिंग ना करा दे, हम पूरी अपडेट जो है आपको हर वैकेंसी की जो है स्टेप बाय स्टेप प्रोवाइड करते रहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो दोस्तों, आज का जो ये वीडियो है सबसे इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि कल भी आपका इसका पेपर होने वाला है, परसों भी, यानी 28, 29, 30, तीन दिन जो है आपका ये पेपर चलने वाला है। काफ़ी जगहों पे चल रहा है, ये ऑल ओवर सेंट्रल गवर्नमेंट का जॉब है दोस्तों। तो सभी लोगों ने इस फॉर्म के लिए बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया था, बट इसमें एक खास चीज़ ये थी जो लोगों को अलग कर रही थी, वो थी आपका जो है इसमें आईटीआई का होना। जी हाँ दोस्तों, बाकी जो कॉमन पेपर्स होते हैं उसमें सभी लोग अप्लाई कर देते हैं, बट जब आईटीआई आ जाता है तो यहाँ पे कुछ स्टूडेंट जो है सेलेक्टेड अलग हो जाते हैं, यानी सभी लोग इस फॉर्म के लिए अप्लाई नहीं किए थे। तो ओवरऑल जो कंपटीशन है वो सिर्फ आईटीआई वालों के साथ है। अब बात कर देते हैं आईटीआई में भी ट्रेड में डिवाइड हो गया, यानी कि हर ट्रेड में अलग अलग कॉम्पिटिशन होगा। जैसे कि मैं आपको बता दूं, आप कोपा से हैं तो कोपा के लिए अलग ट्रेड है, इलेक्ट्रीशियन वालों के लिए अलग है, फिटर के लिए अलग है, यानी हर ट्रेड में हर स्टूडेंट्स का जो है अलग लोगों से जो है पाला पड़ेगा, यानी कि कंपटीशन होगा। यानी किसी ट्रेड में अगर मार्क्स अच्छे आ रहे हैं तो किसी ट्रेड में मार्क्स कम आएंगे, यानी कि ये बैलेंस होगा। यानी किसी में जो है लोग कम अच्छे नंबर लाके भी पास हो नहीं हो पा रहे हैं और किसी में लोग ज़्यादा नंबर लाने के बाद भी फेल हो जा रहे हैं, यानी कि दोनों ही चीज़ें हैं। कम नंबर लाएंगे तो भी शायद आपका चांस है, क्योंकि अगर आपके ट्रेड में आपसे बेहतर कोई नहीं है तो आपका चांस लग जाता है। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि किसी ट्रेड में वाकई बहुत अच्छे अच्छे स्टूडेंट्स होते हैं, वो उसमें ज़्यादा मार्क्स स्कोरिंग होने के बावजूद भी जो है आपका नंबर नहीं लग पाता है। ये बात की बातें हैं दोस्तों। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं अब इसको टॉपिक वाइज। तो आज जब मैंने बात किया है वहाँ के स्टूडेंट से, मुंबई से बात कर रहा हूँ दोस्तों, मैं मुंबई में जो है बोरीवली सेंटर पे गया था और उसके बाद हम मीरा रोड गए थे। जी हाँ दोस्तों, दोनों नियर बाई में ही है, लगभग 10-15 किलोमीटर का गैप है, लेकिन हम लोग कवर करिए, हमने पता किया तो वहाँ से हमें ये जानकारी मिली कि सर जो क्वेश्चन है वो मिक्स आ रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, सभी लोग को ये सूचित कर देता हूँ कि जो क्वेश्चन है वो मिक्स आते हैं। आप ये मत सोचिए कि सेपरेट वाइज आते हैं, जैसे बैंकिंग सेक्टर में होता है सेपरेट वाइज नहीं आ रहे हैं, क्वेश्चन मिक्स है। तो लोग काफ़ी ये भी कंफ्यूज हो जाते हैं सर कौन सा सॉल्व पहले करना है, कौन सा बाद में करना है। ट्रेड से लेकर 40 से 50 क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, कुछ लोगों का ऐसा कहना है, मैं आपको सबका कमेंट्स भी दिखाऊंगा। 40 से 50 आ रहा है, कुछ लोग कह रहे हैं कि नहीं सर ट्रेड के क्वेश्चन ज़्यादा थे और जो 50 नंबर के जो रीजनिंग साइंस मैथ था वो काफ़ी ईजी आ रहे हैं और जो ट्रेड है वो तो ऑलरेडी इजी है सर, क्योंकि वो हमारा ट्रेड है। और कुछ कोपा वाले स्टूडेंट ने मैसेज किया कि सर कोपा के क्वेश्चन जो बहुत टफ आए थे। इलेक्ट्रोमैकेनिक्स के लोग कह रहे हैं कि सर क्वेश्चन बहुत ही आसान थे, वॉशिंग मशीन जैसे चीज़ों से सवाल पूछे जा रहे थे, रोज़मर्रा की चीज़ें जो इस्तेमाल होती हैं हमारे साथ, रोज़मर्रा वाली चीज़ों के बारे में क्वेश्चन पूछा जा रहा है। यानी कि आप ट्रेड टेस्ट में अगर आपने अगर अच्छी तरह से प्रैक्टिकल एग्जाम दिया होगा, जी हाँ, अगर आपने प्रैक्टिकल अच्छी तरह से किया होगा तो आपको जो है बहुत ही बेनिफिट मिलने वाला है सीपीटीएम के एग्जाम में, यानी drdo में लगभग आपका सिलेक्शन पक्का है। क्योंकि यहाँ पे जो है जितना क्वेश्चन आपको पता है, 50 नंबर का क्वेश्चन अगर आपने ज़्यादा मैथ नहीं आता, आपको रीजनिंग नहीं आता, आपको चल जाएगा। लेकिन यहाँ पे अगर आपने ट्रेड में आपने महारत हासिल कर रखी है, जी हाँ दोस्तों, अगर आपने अपने ट्रेड में महारत हासिल कर ली है तो आपको 100 में से आराम से दोस्तों 70 से 80 नंबर मिल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि जितने भी स्टूडेंट ने मैं हमने बात की उन सभी का यही कहना है कि सर ट्रेड से क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा आ रहे हैं और वही जो है हमें यहाँ पे नौकरी दिला सकता है। आइए देखते हैं हम स्टूडेंट्स के कमेंट्स जो हमारे वीडियो पे आ रहे हैं कि सर ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछे गए थे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अट्ठाईस नौ का ये है अपडेट, यहाँ पे बताया जा रहा है कोपा ट्रेड का क्वेश्चन कहाँ था, प्लीज हेल्प मी, यानी कैसा था क्वेश्चन कोपा का, तो हम इनको बता देंगे कमेंट में। देखिए इस प्रकार कोपा वाले स्टूडेंट जो काफी परेशान है। एक सवाल drdo में देखिए ये भी पूछा गया था, शेखर ने एक घंटा पहले कमेंट किया है हमें। एक सवाल drdo में पूछा गया था, किरण मोरे कौन से इंटरनेशनल क्रिकेट टीम के कोच है। देखिए दोस्तों क्रिकेट से संबंधित क्वेश्चन देखिए आप यहाँ पे आ गए, यानी जीके क्वेश्चन है, यानी ये सब जो करंट अफेयर्स है ये आपको पता होना चाहिए। किरण मोरे कौन से इंटरनेशनल क्रिकेट टीम के कोच बन चुके हैं अभी, बहुत ही भी हाल ही में न्यूज आया था दोस्तों, तो इसका आंसर आपको जो है पता होना चाहिए, क्योंकि ऐसे प्रकार के क्वेश्चन जो कंटिन्यूसली पूछे जाते रहते हैं। तो क्रिकेट से संबंधित जितने भी क्वेश्चन आपको सब पढ़ लेना है। Kiran More USA cricket team के कोच बने थे हाल ही में, तो ये इंटरनेशनल क्रिकेट टीम के बारे में देखिए पूछा गया किस प्रकार का क्वेश्चन है। हम और क्वेश्चन पे जाते हैं दोस्तों, यहाँ पे देख लीजिए माइनस मार्किंग है या नहीं। जी हाँ दोस्तों, माइनस मार्किंग बिल्कुल नहीं है इसमें, आपको ये क्वेश्चन आपका ये हो गया यहाँ पे। नाइस इन्फॉर्मेशन सर, कोपा का लेवल बहुत हाई था, आईटीआई के हिसाब से नहीं था, बट बहुत हार्ड था लेवल। तो कोपा वालों के लिए देखिए, कोपा वालों के लिए जो ट्रेड टेस्ट का एग्जाम जो दिया है इन्होंने, देखिए नागेश सर ने दिया है जो हमने आपसे बताया था। तो देखिए नागेश शर्मा ने बताया है दो घंटा पहले कि कोपा का जो लेवल था वो काफ़ी टफ था। अब जितने कोपा वाले हैं, अब अगर आप भी मैसेज करते तो हमें पता चल जाएगा कि वाकई कोपा का टेस्ट था या फिर सिर्फ एक दो स्टूडेंट्स के लिए हार्ड था। तो ये चीज़ें देखिए यहाँ पे दिया हुआ है कि आपको जो है कोपा का हार्ड आया था। अब देखिए गणेश गुंजल, जी हाँ दोस्तों, इन्होंने क्या कमेंट किया है, ट्रेड में 40 से 50 परसेंट क्वेश्चन पूछे रहे हैं, बाकी सब इंजीनियरिंग, ड्राइंग और फिजिक्स और मैथ्स, बाकी और रीजनिंग सिंपल है, ओवरऑल पेपर इजी नहीं है पर मीडियम है। जी हाँ दोस्तों, पेपर जो है मैंने भी कहा था कि पेपर इजी नहीं है बट हाँ हार्ड भी नहीं है, यानी कि मीडियम में आ रहा है पेपर, क्योंकि जो ट्रेड है वो काफ़ी इजी आता है। और आपका जो है रीजनिंग तो ऑलरेडी देखिए यहाँ पे जो है रीजनिंग का लेवल टेंथ का ही एग्जाम है, टेन प्लस प्लस आईटीआई का था, तो इतना हार्ड रीजनिंग नहीं पूछा जाएगा आपसे, एकदम नॉर्मल क्वेश्चन ही पूछे जा रहे हैं रीजनिंग में। लेकिन ट्रेड वाले को देखिए चालीस से पचास परसेंट क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, यानी अगर आपने अपने ट्रेड में महारत हासिल की है तो आपके लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि ये जॉब सिर्फ ट्रेड वालों के लिए ही है, क्योंकि अगर ट्रेड में आपने अच्छा परफॉर्मेंस किया है तो ये जॉब आपको आसानी से मिल जाएगी। सर फिटर ट्रेड के लिए कौन सी चीज़ों पर ध्यान दें, मतलब फिटर से रिलेटेड? जी हाँ दोस्तों, फिटर से आपको जितना भी आपको लगता है फिटर्स की बुक उठाइए, फिटर की बुक में देखिए प्रैक्टिकल में आपने क्या क्या किया था। जी हाँ, आपको क्या लगता है कि जो आप एक किताब से पढ़ रहे हो वो नहीं, आपको प्रैक्टिकल जितना आपने किया था वो चीज़ें उठाइए, उसको पढ़िए, फिर आपको प्रैक्टिकल से जो है संबंधित क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं सीपीटीएम के एग्जाम में। क्योंकि आज देखिए वॉशिंग मशीन मैकेनिकल इंस्ट्रूमेंट वालों से पूछा गया था, तो उन्होंने क्या है वॉशिंग मशीन के बारे में ज़्यादा पढ़ा नहीं था, क्योंकि वो प्रैक्टिकली जो है यूज़ नहीं करते। जो काफ़ी स्टूडेंट ने मुझे बात करके बताया कि सर वॉशिंग मशीन के बारे में दस दस क्वेश्चन आ गए थे सर, बट हमने उतना ध्यान नहीं दिया था वगैरह वगैरह। तो आप ऐसी गलती मत कीजिए, आप फिटर्स के जो है प्रैक्टिकल बुक उठाइए, प्रैक्टिकल बुक में देखिए कितने सारे हैं, सभी चीज़ों के बारे में हल्का हल्का पढ़ लीजिए ताकि आपको नॉलेज हो जाए। क्वेश्चन किस टाइप का था? ऑनलाइन, यूट्यूब और पीडीएफ स्टडी काम नहीं आया आज। जी हाँ देखिए मैंने पहले ही कहा था आपको दोस्तों कि यहाँ पे जो है प्रैक्टिकल के बारे में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, यानी कि आपको जो पीडीएफ फाइल्स होती हैं, जो बुक्स होते हैं, रटा रटा ज्ञान नहीं याद आ रहा है, क्योंकि यहाँ पे आपको जो पूछा जा रहा है वो आपसे रोजमर्रा की चीज़ों के बारे में पूछा जा रहा है। मैंने आपको पहले ही वीडियो में आपको बता दिया था दोस्तों कि आपको जो है प्रैक्टिकल पर ज़्यादा ध्यान देना है, क्योंकि आपको क्वेश्चन वहीं से पूछे जा रहे हैं। तो आप इस बात पे ध्यान दीजिए दोस्तों। बाकी के दो दिन वाले जितने भी हैं स्टूडेंट, सभी लोग अपने प्रैक्टिकली रोजमर्रा की चीज़ें जो जो इस्तेमाल होती हैं उन सभी चीज़ों पे फोकस कीजिए अपने अपने रिलेटेड संबंधित ट्रेड से। कट ऑफ का कोई न्यूज़ अभी कट ऑफ दोस्तों अभी जारी नहीं किया जा सकती, क्योंकि अभी फर्स्ट डे का एग्जाम हुआ, अभी कल का भी जब एग्जाम हो जाएगा शाम तक, तब उम्मीद बताई जा सकती है कट ऑफ क्या आएगी इसकी। तो दोस्तों इस प्रकार देख लिया आपने यहाँ पे किस प्रकार जो है पेपर्स पूछे जा रहे हैं। मोस्टली मैथ्स के क्वेश्चन था, देखिए इनका कहना है गौतम जी का, गौतम गुप्ता का कहना है कि मोस्टली मैथ्स से क्वेश्चन पूछे जा रहे थे। तो यानी कि आपको देखिए ट्रेड में जो भी है आपको इंजीनियरिंग ड्राइंग, फिजिक्स और प्रैक्टिकल से संबंधित है, तो आपको मैथमेटिक्स तो आना होना अनिवार्य है दोस्तों, क्योंकि बिना मैथ्स के तो आप कर ही नहीं पाएंगे फिजिक्स के क्वेश्चंस। तो मैथ्स के भी क्वेश्चन बहुत पूछे जा रहे हैं यहाँ पे। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा कि आज का कैसा पेपर था, क्या माहौल था, किस प्रकार का जो है क्वेश्चन है। और हर ट्रेड में देखिए कंपटीशन अलग है, हर ट्रेड वालों का अलग अलग जो है अनुमान है, क्योंकि कोपा वाले कह रहे हैं कि उनके लिए हार्ड गया था, इलेक्ट्रीशियन वाले कह रहे हैं उनके लिए ईजी गया था, इलेक्ट्रोमैकेनिक्स कह रही है कि उनके लिए भी बहुत सब पर ईजी गया था। अब आपका ट्रेड कौन सा उसके हिसाब से आप देख लीजिए दोस्तों। तो मिलते हैं अपने दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी नई अपडेट के साथ। थैंक यू सो मच दोस्तों for watching this video. Video पसंद आई है तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक करना ना भूले, साथ ही दोस्तों इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा ताकि उनके पास भी अपडेट पहुंच सके और उनके भी तैयारी में हेल्पफुल होए। थैंक यू सो मच दोस्तों।